दोस्तों जैसा कि आपको पता है मैं सेटअप को अपग्रेड करने जा रहा हूं और जब सेटअप को हम अपग्रेड करते हैं तो सबसे जो मेन चीज है वो होती है हमारी video lights, क्योंकि कैमरा लाइट पर डिपेंड है। जितनी अच्छी लाइट होगी उतना ज्यादा अच्छे से कैमरा आपकी पिक्चर क्लिक करेगा, आपकी वीडियो जो है वो बनाएगा। तो यहाँ पे मैं लाइट सबसे पहले अपग्रेड कर रहा हूँ और पहले से मैं यूज कर रहा हूँ सिम्पेक्स के दो softbox जो मैं लेफ्ट और राइट में यूज करता हूँ, लेकिन अभी मैंने बाय कर लिया है godox SL60W light और ये लाइट काफी प्रीमियम है, थोड़ी कॉस्टली जरूर है लेकिन प्रीमियम लाइट है और बहुत ही अच्छी लाइट बताई जा रही है, बहुत ज्यादा पॉपुलर है, बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स इसको यूज करते हैं। तो मैंने भी परचेज कर लिया, इसकी एक अनबॉक्सिंग आप देखिए, फिर हम दिखाएंगे भाई कितना फर्क पड़ता है, शायद आपको पसंद आए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. तो दोस्तों ये है godox SL60W light. इस बॉक्स में लाइट है, ये वाला जो बॉक्स है इसमें इसके ऑक्टा बॉक्स वगैरह है और ये वाला जो बॉक्स है इसमें इसका स्टैंड है। तो चलिए एक फटाक से क्विक अनबॉक्सिंग करते हैं। मैं बताता हूँ इसमें हमें क्या क्या मिलता है, उसके बाद हम इसको इंस्टॉल करेंगे। देखिए ये यहाँ पे सबसे पहले मिलती है हमें पावर केबल, तो इसको अभी मैं रख देता हूँ साइड में। इसके बाद यहाँ पे ये थर्माकोल मिल जाता है, इसको मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर जो है हमको मिल जाता है इसका एक बिल, तो बिल है जो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। और यहाँ पे हमें कुछ पेपर मिल जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप वारंटी वगैरह के बारे में लिखा गया है, इसको भी मैं साइड में रखता हूँ। अब यहाँ पर जो है हमारी मेन लाइट है, इसको मैं निकालता हूँ। उससे पहले यहाँ पे देखिए रिमोट भी हमें मिल जाता है। ये एक छोटा सा रिमोट जिससे हम लाइट को जो है एडजस्ट कर पाएंगे, सारी चीजें इससे कंट्रोल कर पाएंगे। तो इसको मैं साइड में भी रख लेता हूँ और यहाँ पर जो मेन लाइट है उसको मैं बाहर निकालता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये है एक लाइट गोडॉक्स की और मैं इसको यहाँ जो इसकी रैपिंग है इससे बाहर निकालता हूँ। तो दोस्तों ये है godox SL60W, तो ये मेन लाइट है। और इसके बाद यहाँ पर ये देखिए ये इसका जो है बॉक्स है जो इसके हम सामने हम लगाएंगे। तो ये टोटल लाइट है। अभी मैं लाइट को असेंबल करूंगा उसके बाद दिखाऊंगा। तो इसको अभी मैं साइड में रखता हूं, फिर हम इसको ओपन करते हैं। तो दोस्तों लाइट का बॉक्स आपने देख लिया, उसमें हमें क्या क्या मिला। उसके बाद ये बैग है, इसको भी मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले हमें एक और पॉलीथीन मिलती है और इसके अंदर जो है ये है ब्लैक कलर की ग्रिड, आप देख सकते हैं इस तरह की है। और इसको जब मैं इंस्टॉल करूंगा तो बताऊंगा कि ये कैसे काम करेगी। इसको हम साइड में रखते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैं और एक चीज निकालता हूँ, ये है एक हमारा ऑक्टा बॉक्स और इसको अभी हमें सेट करना पड़ेगा पूरा। ये बाहर से ब्लैक है और अंदर से मैं आपको दिखाऊंगा तो ये इस तरह का कलर का है, आप देख सकते हैं, जैसे कि एक एल्युमिनियम कलर होता है, सेम वैसा ही है, आप देख सकते हैं। तो इसको भी अभी हम सेट करेंगे, फिर उसके बारे में बात करेंगे। तो इसको अभी मैं साइड में रख देता हूँ। इसके अलावा हमें यहाँ पे कुछ डिफ्यूजर मिल जाते हैं। ये देखिए इस पॉलीथीन में है डिफ्यूजर, इस तरह का डिफ्यूजर है। यहाँ पे हमें दो डिफ्यूजर मिल रहे हैं, तो ये भी मैं साइड में रख देता हूँ। और फाइनली हमें यहाँ पे मिल जाता है एक और जाल, और ये जो जाल है ये है एल्युमिनियम कलर का। और आप देख सकते हैं ये है जाल और यहाँ से ये एल्युमिनियम ही है क्योंकि ज़्यादा इसमें वेट नहीं है। क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। इस जाल में इस ऑक्टा बॉक्स को हम सेट करेंगे, तो इसको भी अभी मैं साइड में रख देता हूँ। और इसमें है स्टैंड, तो इसको भी मैं अभी असेंबल करता हूँ पूरा ताकि आपका टाइम खराब ना हो। उसके बाद बात करते हैं कि भाई लाइट कैसे काम करती है। तो दोस्तों फाइनली हमने godox SL60W को असेंबल कर लिया है। आप देख सकते हैं ये है इसका ऑक्टा बॉक्स और यहाँ पर ये है लाइट godox SL60W। अब यहाँ पर ये इसका रिमोट है, इस रिमोट से हम इसको ऑफ कर सकते हैं। ये देखिए ये ऑफ हो चुकी है और ये ऑन भी हो जाएगी। इसका जो बाकी टेम्परेचर है वो भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अंदर आपको 16 चैनल और 6 ग्रुप मिल जाते हैं। और ये जो रिमोट है ये एक यूनिवर्सल रिमोट है। अगर मान लीजिए आपके पास godox की एक से ज्यादा लाइट है तो आप मल्टीपल लाइट्स में भी इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूं कि सामने की तरफ से ये किस तरह से दिखाई देती है और मैं इसको यहाँ ऑफ कर देता हूं। तो ये जो आपको ग्रिड दिखाई दे रही है, इस ग्रिड का मतलब ये है कि जब हम कोई अनबॉक्सिंग करते हैं तो किसी मान लो कोई बॉक्स है, इसके अंदर मोबाइल है, कोई भी गैजेट है, उसके ऊपर आप फोकस को सेट कर सकते हैं। फोकस सीधा वहीं पड़ेगा, लाइट फैलेगी नहीं, तो उससे कैमरे में जो आपकी वीडियो क्वालिटी आएगी वो काफी कमाल की आएगी। बाकी चाहे तो हम इस ग्रिड को यहाँ से हटा भी सकते हैं। ये जो ग्रिड है ये इस तरह से हट भी जाती है चारों तरफ से और वापस इसको अटैच भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि लाइट के बैक साइड में आपको क्या क्या फीचर मिलते हैं। तो दोस्तों ये है लाइट का बैक साइड। यहाँ पे आपको एक हैंडल मिल जाता है। इसके अलावा ऑन ऑफ का बटन है, अभी ये ऑफ है। यहाँ पे इस तरह से देखिए, इस तरह से हम यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, लेकिन मैंने अभी रिमोट से इसे ऑफ किया तो रिमोट से ऑन होगी। तो देखिए रिमोट से ऑन यहाँ पे हो गई है। इससे आप टेम्परेचर वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ भी आपको बटन मिल जाता है। चैनल आप देखिए चैनल 1A पर अभी सेट है और यहाँ पर ग्रुप और चैनल को चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे बड़ी बात है कि इसकी जो पावर केबल है ये काफी लंबी है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अभी मैं रिमोट से ही मैं इसको ऑफ कर देता हूं। तो दोस्तों अनबॉक्सिंग तो आपने देख ली, अब हम बताएंगे कि भैया ये वाला जो लाइट है इसका फर्क कितना पड़ता है वीडियो में। अभी फिलहाल मैं यहाँ पे दो सॉफ्ट बॉक्स यूज कर रहा हूं, एक मेरे लेफ्ट में है और एक राइट में है। दोनों सॉफ्ट बॉक्स सिम्पेक्स कंपनी के हैं, ब्रांडेड है। अभी मैं दोनों सॉफ्ट बॉक्स को बंद करूंगा और अपनी जो godox SL60W है उसको ऑन करूंगा इस रिमोट से, तो आप फर्क देख सकते हैं वीडियो में। तो चलिए भाई सॉफ्ट बॉक्स को कर दीजिए बंद। और दोस्तों यहाँ पे मैंने दोनों सॉफ्ट बॉक्स को बंद करवा दिया है और रिमोट से अपनी सिर्फ एक लाइट जलाई है godox की, क्योंकि godox के अपने पास सिर्फ एक लाइट है। तो आप फर्क देख सकते हैं, ये सिर्फ एक लाइट है और वो दो सॉफ्ट बॉक्स थे, तो आपको खुद फील हो रहा होगा कि यार लाइट इसमें कितनी ज्यादा है। इसके अलावा हम जब ग्रिड यूज करते हैं, कोई अनबॉक्सिंग करते हैं, तो जब पूरा का पूरा फोकस सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पे रखना होता है, वहां पे इसका ग्रिड बहुत अच्छे से काम करता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि भाई ये लाइट मैंने कहां से बाय की है। तो मैं आपको बता दूं, वैसे तो godox की लाइट काफी पॉपुलर है, आप अमेजन से, फ्लिपकार्ट से, कहीं से भी बाय कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे बाय किया है dealswire.com से। ये एक इंडियन वेबसाइट है और इसी वेबसाइट से मैंने पहले ये सिम्पेक्स के जो दो सॉफ्ट बॉक्स है ये परचेज किए थे करीब आज से 2 साल पहले।
इस वेबसाइट का जो मुझे फायदा लगता है वो ये लगा, पहली बात तो इस पर डील चलती रहती है तो अमेजन से भी कम प्राइस में मुझे लाइट्स मिल जाती है। इस वेबसाइट पे यूट्यूब के गियर्स मिलते हैं, जैसे लाइट है या फिर ट्राईपोर्ट है, इसके अलावा ज़्यादा कुछ इस पर नहीं मिलता है, सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ें मिलती है। दूसरी बात यह है कि जब मैं अमेजन से इसको बाय करने जा रहा था तो मुझे सारी चीज़ें अलग अलग बाय करनी पड़ रही थी, जैसे कि लाइट अलग से बाय करनी है, ऑक्टा बॉक्स अलग से बाय करना है, ग्रिड अलग से बाय करनी है। dealswire.com पर मुझे पूरा का पूरा किट मिल गया। हालांकि लाइट थोड़ी सी कॉस्टली पड़ती है, इसकी जो कीमत है वो 14,000 से 15,000 के बीच में वेरी होती रहती है और मुझे लाइट पड़ी है 14,449 रुपीज की, लेकिन क्वालिटी बहुत जबरदस्त है और इसमें काफी चीजें अलग है इस सिम्पेक्स के सॉफ्ट बॉक्स से। तो लाइट मैंने थोड़ी सी अपग्रेड कर ली है। अगर आप भी इसे बाय करने का मन बनाते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके बाय कर सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह की वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।